Microsoft PowerPoint 2010 में अगर हम Autoshapes इंसर्ट करना चाहें तो उसके लिए आप सबसे पहले इंसर्ट पर क्लिक कीजिए और इंसर्ट पर क्लिक करने के बाद इलस्ट्रेशंस ग्रुप में शेप्स पर क्लिक कीजिए। तो आपके सामने एक ड्रॉप डाउन मेन्यू खुला हुआ आ जाएगा। उसके अंदर से आप जो शेप चाहते हैं अपनी स्लाइड में इंसर्ट करना, उसको सिलेक्ट कीजिए। और सिलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे कि आपका जो माउस कर्सर है, वो एक थिन सा क्रॉस बना हुआ आ जाएगा। आप क्लिक कीजिए वहाँ पर जहाँ पर आप चाहते हैं कि आपकी ऑब्जेक्ट प्लेस की जाए और ड्रैग कीजिए। जब आप ड्रैग करेंगे तो आपकी शेप उस साइज़ की विड्थ की बनती जाएगी और आप अपने माउस कर्सर को छोड़ दें तो आपकी शेप बनी हुई आ जाएगी। तो ये है Microsoft PowerPoint 2010 में ऑटो शेप इंसर्ट करने का तरीक़ा।